Good evening students, how are you. WhatsApp class में आपका स्वागत है। स्टूडेंट, आज हम अपनी मैथ की बुक में काम करेंगे, ठीक है। तो अभी तक हमने अपना फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, पुनरावृत्ति। उसमें जोड़ घटा, आगे की संख्या, बीच की संख्या और बाद की संख्याएँ थी, चिन्ह लगाने थे, आरोही और अवरोही क्रम था। तो यह हम सारा अच्छे से दोहरा चुके हैं। आज हम मैथ का सेकंड चैप्टर करेंगे। हमारा मैथ का सेकंड चैप्टर है सौ से एक हज़ार तक की संख्याएँ। चैप्टर का नाम है सौ से एक हज़ार तक की संख्याएँ। तो हम करना शुरू करते हैं। इकाई, दहाई और सैकड़ा। इस चैप्टर में क्या आएगा? इकाई, दहाई और सैकड़ा। यानी ये क्या है? दस इकाइयाँ, यानी एक इकाई होगी। दहाइयाँ यानी दस वस्तुएं हैं तो एक दहाई, और दस दहाइयों का यानी एक सैकड़ा होगा। दस दहाइयों का क्या होगा? सैकड़ा। तो ये देखिए, सैकड़ा, दहाई और इकाई, ठीक। एक सैकड़े में तीन अंक होते हैं। एक सैकड़े में कितने अंक होते हैं? तीन। तो ये देखेंगे हम इसको, दस दहाइयों का क्या होगा? एक सैकड़ा। सैकड़ा में कितने अंक होते हैं? तीन। इकाई, दहाई और सैकड़ा, यानी एक सौ। ये क्या बना? एक सौ। अब देखिए, दो सैकड़े में दो सौ, तीन सैकड़े में तीन सौ, चार सैकड़े में चार सौ, पाँच सैकड़े में पाँच सौ, छः सैकड़े यानी छः सौ, सात सैकड़े यानी सात सौ और आठ सैकड़े यानी आठ सौ। ठीक है। अब नौ सैकड़े यानी नौ सौ और दस सैकड़े यानी एक हज़ार। दस सैकड़ों में क्या बना? एक हज़ार। तो ये थी हमारी सौ से लेके एक हज़ार तक की संख्याएँ। ठीक है। तो सौ से एक हज़ार तक की संख्याएँ हमने करी। इसके बाद देखेंगे आप अब, आज हम एक बार इतना ही करते हैं, इससे बाद वाली संख्याएँ अभी मैं आपको करवाती हूँ, तो इसको ध्यान से देखें। Thank you students, have a nice day.